नमस्कार दोस्तों, इस video में हम डिस्कस करेंगे कि प्रू टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, प्रू टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और प्रू टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि प्रू टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। प्रू एक ब्रांड नेम है। प्रू टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन हाइड्रोक्सीजाइन होता है। प्रू टैबलेट 10 mg व 25 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। प्रू टैबलेट एक एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है। प्रू टैबलेट का उपयोग त्वचा पर रैशेस होने पर और त्वचा पर खुजली होने पर प्रू टैबलेट का उपयोग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी त्वचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर भी प्रू टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्य कम जहरीले जानवर के काटने की वजह से हुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर प्रू टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। प्रू टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए डॉक्टर प्रू टैबलेट को एंजाइटी यानी चिंता को दूर करने के लिए भी प्रू टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा डॉक्टर सर्दी जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी प्रू टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। सर्दी जुकाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए भी प्रू टैबलेट का उपयोग किया जाता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में प्रू टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में प्रू टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, चक्कर आना और कब्ज होना आदि साइड इफेक्ट्स प्रू टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। प्रू टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है। प्रू टैबलेट की वजह से नींद अधिक आना प्रू टैबलेट का एक सामान्य साइड इफेक्ट्स है और प्रू टैबलेट को लेने वाले ज्यादातर व्यक्तियों में इस साइड इफेक्ट्स को नोटिस किया गया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि प्रू टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। प्रू टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर डॉक्टर 6 साल से लेकर 11 साल तक के बच्चों को Pru 10 mg Tablet को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर Pru 25 mg Tablet को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। प्रू टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको प्रू टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि प्रू टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। किडनी फेलियर होने पर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर प्रू टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है, इसलिए किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों को प्रू टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। प्रू टैबलेट को दिन में लेने की वजह से नींद अधिक आ सकती है, इसलिए प्रू टैबलेट को शाम के समय लेना रिकमेंडेड होता है। प्रू टैबलेट के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रू टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए प्रू टैबलेट का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को प्रू टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। video को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको video पसंद आया तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका प्रू टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।